Welcome to diwakarphysics-Diwakar physics. चलिए इस वीडियो में हम sound चैप्टर से खास करके natural vibration, damped vibration, इसमें से 10 इम्पोर्टेंट क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो पूरा वीडियो देखिए, आपको अच्छा रिवीजन हो जाएगा। तो पहला क्वेश्चन है, name the factor affecting the natural frequency of a vibrating body. तो वाइब्रेटिंग बॉडी का जो natural फ्रीक्वेंसी किसके ऊपर डिपेंड करता है, तो ये आपको लिखना है shape and size of the body या स्ट्रक्चर। जैसे कोई बॉडी वाइब्रेट करता है तो उसका फ्री लेंथ कितना है, फ्री सरफेस कितना है, तो ये स्ट्रक्चर के ऊपर डिपेंड करता है। ठीक है, तो इसलिए natural frequency depends on the shape and size और structure of the vibrating body. तो ये आपका आंसर हो गया। सेकंड क्वेश्चन है, state one condition for a body to execute natural vibration. तो कब एक बॉडी natural vibration देगा या it will vibrate with natural vibration frequency. तो इसका मतलब है कि the vibration should occur in vacuum. The vibration should occur in vacuum. तो वैक्यूम में होना चाहिए। तो वैक्यूम में होगा तब कोई रेजिस्टिव फोर्स नहीं रहेगा, तब जो vibration है वो कांस्टेंट फ्रीक्वेंसी और एम्पलीट्यूड मेंटेन करेगा। तो उसको बोलते हैं natural vibration, constant frequency and amplitude. तो इसलिए the vibration should occur in vacuum. तो ये कंडीशन फुलफिल होना चाहिए। दूसरा क्वेश्चन, तीसरा क्वेश्चन है, name two properties of vibration that remain constant in natural vibration. तो जैसे मैंने बताया फ्रीक्वेंसी एंड एम्पलीट्यूड, फ्रीक्वेंसी और एम्पलीट्यूड कांस्टेंट रहता है, और यदि कांस्टेंट नहीं है तो वो natural vibration नहीं ले सकते। जैसे एम्पलीट्यूड कम हो गया तो damped vibration है ना, तो इसलिए फ्रीक्वेंसी और amplitude should remain constant. Next question solve करेंगे। Name one factor on which the frequency of sound emitted due to vibrations in an air column depends. तो जब एयर कॉलम वाइब्रेट करता है, जैसे एक ट्यूब में हो सकता है, कंटेनर में हो सकता है, एक वेसल में हो सकता है, तो वो किसके ऊपर डिपेंड करेगा? तो the factor is the length of the air column. So the frequency of vibration of air column is inversely proportional to the length of the air column. ठीक है, तो length, length of the air column कम होगा तो फ्रीक्वेंसी बढ़ जाएगा, और यदि ज़्यादा होगा तो फ्रीक्वेंसी कम हो जाएगा। तो ये, अ, फैक्टर है length of the air column and how is it depending, it is inversely proportional to the frequency. तो ये याद रखना है। Question number 5, state two ways of increasing frequency of vibration of a stretched string. Two factors या टू वेज कैसे हम बढ़ा सकते हैं। तो पहला है by decreasing the length of the string. तो लेंथ, लेंथ यदि कम कर देंगे तो क्या हो जाएगा, फ्रीक्वेंसी बढ़ जाएगा, और लेंथ बढ़ा देंगे तो फ्रीक्वेंसी कम होगा। तो ये याद रखिए, यहाँ पर क्वेश्चन है टू वेज टू इंक्रीज, तो आपको क्या करना है, डिक्रीज करना पड़ेगा। एंड, uh, और एक काम कर सकते हैं by increasing the tension, tension बढ़ाने से फ्रीक्वेंसी बढ़ सकता है। तो जैसे F is inversely proportional to L and F is directly proportional to root T, तो टी बढ़ाएंगे तो एफ बढ़ेगा, एल डिक्रीज करेंगे तो एफ बढ़ेगा। तो इसलिए ये दो तरीके से कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है what adjustment would you make for a stretched string to emit a note of frequency half of the original frequency. अभी एक स्ट्रिंग कुछ फ्रीक्वेंसी दे रहा है, अभी उसको हाफ करना है, तो क्या करेंगे, तो आप ऊपर के जैसे सेम लेंथ और टेंशन चेंज कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर क्वेश्चन है हाफ होना है, फ्रीक्वेंसी हाफ होना है, तो आपको भी स्पेसिफिकली लिखना है। तो लेंथ कैन बी डबल्ड, तो length of the string double कर दीजिए, फ्रीक्वेंसी हाफ हो जाएगा। फिर tension, tension can be decreased to 1/4 of the original tension, original value, ठीक है, क्योंकि, आ, रूट ओवर है, F is direct proportional to root over T, तो टी को 1/4 करेंगे तब 1/2 हो जाएगा, तो स्क्वायर रूट है इसलिए वन, वन फोर्थ करना पड़ेगा, ठीक है, तो ये याद रखिए। और लेंथ को डबल कर देंगे तो ये फ्रीक्वेंसी हाफ हो जाएगा, क्योंकि it is inversely proportional to length. तो ये दो फैक्टर आपको कब बढ़ाना है कम करना है, तो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन आपको लिखना है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में जाते हैं।
Strings of, uh, different thickness are provided on a string instrument. जैसे गिटार में आप देखिए, गिटार, सितार, तो इसमें डिफरेंट, uh, स्ट्रिंग्स दिए रहते हैं एंड उनका थिकनेस अलग-अलग होता है। तो क्यों ऐसा होता है? तो आंसर है the frequency of vibration of a stretched string is inversely proportional to the radius of the string. देखिए, यदि रेडियस कम होगा तो फ्रीक्वेंसी ज़्यादा हो जाएगा। तो यदि हम फ्रीक्वेंसी, अ, रेडियस अलग-अलग रखेंगे या थिकनेस अलग-अलग रखेंगे तो क्या हो जाएगा, फ्रीक्वेंसी अलग-अलग हो जाएगा। सो, उसके बाद लिखना है, so sound of different frequencies can be obtained with the strings of different thickness और रेडियस। ठीक है, तो ये डिफरेंट वैरायटीज ऑफ फ्रीक्वेंसी पाने के लिए हमको फ्रीक्वेंसी चेंज करना पड़ेगा। तो frequency depends on thickness, radius, तो इसलिए यदि डिफरेंट रेडियस हम लेंगे तो डिफरेंट फ्रीक्वेंसी ऑफ sound बना सकते हैं। तो ये है रीजन। क्वेश्चन 8 है, how does the medium affect the amplitude of natural vibrations of a body. अभी यदि कोई मीडियम में वाइब्रेट करता है कोई बॉडी तो क्या होगा, क्या इफेक्ट करेगा? तो जैसे हमने पहले किया वैक्यूम में होना चाहिए तभी कांस्टेंट फ्रीक्वेंसी एम्पलीट्यूड होगा। तो मीडियम में करेंगे तो क्या होगा, the medium offers resistive और frictional force on the vibrating body due to which the amplitude of the body decreases continuously causing damped vibration. तो वो जो natural vibration वो अभी damped vibration बन जाएगा क्योंकि एम्पलीट्यूड डिक्रीज होगा। क्यों डिक्रीज होगा? क्योंकि the medium offers resistive और फ्रिक्शनल फोर्स, तो इसलिए वो damped vibration हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question 9, a tuning fork which, uh, stroked on a rubber pad and allowed to vibrate in air, what type of vibration does it undergo? होगा damped vibration, जैसे यहाँ पर बताया एयर में, it is vibrating in air medium में, तो इसलिए वो damped vibration होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, in which type of vibration there is no loss of energy. तो हम देखते हैं natural और फ्री vibration में, इसमें there is no loss of energy, that's why the body maintains constant amplitude. तो इसलिए आंसर होगा natural और फ्री vibration.
ठीक है, तो इस तरह से आप रिवाइज कर सकते हैं। और भी कुछ क्वेश्चंस मैं आने वाले वीडियो में लेके आऊँगा। तो diwakarphysics-Diwakar Sharma चैनल देखते रहिए और अच्छे से रिवीजन करते जाइए। Thank you.